हेलो बीटिफुल प्रोग्रमर्स जालकूम टू एनधर वीडियो और इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आप लोग कैसे अपनी अंडॉइड डिवाइस की स्क्रीन को यूबल टू पे कास्ट कर सकते हैं इसे एडी डियनेक्ट तो विदाउट अनी फर्दर डिले लेट्स अगर आप लोग ने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्रेल आइकन प्रेस करना ना पूलें ताके लेटस वीडियो आपको में जिरें तो सबसे पहले आप अपने टर्मिनल को अन करने की शॉटकट की है कंट्रॉल आल्ट ठीक है जब यह प्रेस करेंगे तो आपके सामन कमान इंसर्ट करनी है वो है इंस्ट्रॉल करने की ADV टूल ठीक है उसके लिए आपको कमान इंसर्ट करनी है sudo apt get install android-tools-adv ठीक है इसके पाइटिंग का पासवर पूछेगा तो आपने पासवर लगाया हुआ है वो इंसर्ट करेंगे तो चुके मैंने यह सारी चीज़े आर्री पहले इंस्ट्रॉल की है आप से वो इंस्ट्रॉल करवाएगा आपने वाइप्रेस करना है और वो आटमेटिक इंस्ट्रॉल को अपने लैप्टोप के साथ या आपने पीसी के साथ अनुस्ट के साथ आ हुआय चैक करना के अपने तो आपका पूण्निक्ट है नही आ है तो आपने लाप के समय कर दो के ट्ला है और यह आप को आप सामने Numberslas को है मॉर्र इसके लिए ऑपने ञपाय बेल देवलपर मोड में लेकर जाना है और डेवलपर मोड में लेकर जाने के बाद आपने USB Debugging on करने लिए ठीक है तो आपने command insert करनी है sudo apt install ffmpeg यह insert करनी है और यह मैंने already install की गई इसके बाद आपने एक command insert करनी है जो कि है adb shell screen record ठीक है dash dash output dash format sorry format equal to h264 h264 basically mp4 का format है ठीक है dash यह pipe का sign उसके बाद ff play यह ffmpeg के अंदर function है और यह hyphen sign यह insert करके आपने इंटर बटन प्रेस करते है इत विल टेक सम टाइम आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आपकी screen पर यह show हो जाएगी जी गैस आपके सामने यह आपका phone है live आपके सामने आ जाएगा अभी मैं setting का open करता हूं तो setting open हो गई है ठीक है और अगर मैं मोर में जाता हूं तो मोर में जा रहा है means आपकी screen कास्ट होगी है तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आई है तो like a button प्रेस करें और अगर आपको कोई भी क्यूरी है तो आप comment section में पूछ सकते है बाई बाई